अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, NOORANI KHABAREN में आपका खैर मकदम है। नाज़रीन, जहां कुछ डॉक्टर कोरोना के डर से नौकरी छोड़ने को तैयार हैं, जैसे कि एक मामला झारखंड में देखने को आया कि एक डॉक्टर दंपत्ति ने इस्तीफे की पेशकश की क्योंकि उनकी ड्यूटी कोरोना वायरस के वार्ड में लगा दी गई थी। वहीं दूसरी ओर ऐसे बहादुर और फरिश्ते डॉक्टर भी हैं जो मरीजों का इलाज करते हुए खुद इसकी चपेट में आ गए। ऐसा ही एक मामला दिल्ली सरकार की मोहल्ला क्लिनिक में देखने को आया। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इन डॉक्टर को तंदुरुस्ती अता फरमाए, आमीन। लेकिन नाज़रीन, आज हम आपको ऐसे muslim docter की खबर से रूबरू कराएंगे जिसे सुनकर आपकी आंखों से आंसू निकल पड़ेंगे। लेकिन इससे पहले नाज़रीन, हमारी आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल NOORANI KHABAREN पर नए हैं तो हमारे चैनल NOORANI KHABAREN को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो के नीचे बने लाल बटन को दबा दें जिससे हमारा चैनल सब्सक्राइब हो जाएगा। उसके साथ ही बने घंटी वाले आइकॉन को भी दबा दें जिससे हमारे चैनल के लेटेस्ट अपडेट्स और नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहेंगी। नाज़रीन, आंखों को ये बेबसी नम कर गई। मरने से पहले घर आया, बच्चों को गेट से ही बाहर से देखा और चला गया। फिर उसने दुनिया को अलविदा कह दिया। कितना दुखदाई ये लम्हा रहा होगा कि अपने बच्चों को अपने सीने से भी ना लगा सका, ना ही प्यार कर सका और ना ही चूम सका। इंसानियत आपकी कर्जदार रहेगी डॉक्टर हैदियो अली। इस तस्वीर को हमेशा याद रखिए। ये मार्मिक तस्वीर त्याग की एक मिसाल है। ये इंडोनेशिया के डॉक्टर हैदियो अली की आखिरी तस्वीर है जो कोरोना वायरस के मरीजों का इलाज करते हुए खुद कोरोना से संक्रमित हो गए थे। जब उनको लगा कि अब वो नहीं बचेंगे तो घर गए और गेट के बाहर से खड़े होकर अपने बच्चों और प्रेग्नेंट बीवी को आखिरी बार निहारा और फिर चले गए। ये तस्वीर उनकी पत्नी ने ली थी जब वो अपने बच्चों को जी भरकर देखने और उनसे विदा लेने आए थे। वो दूर ही खड़े रहे, वह नहीं चाहते थे कि उनके बीवी या बच्चों तक वायरस पहुंचे। डॉक्टर हैदियो अली इंसान के रूप में एक फरिश्ता साबित हुए। ऐसे डॉक्टर को हम NOORANI KHABAREN की तरफ से सलाम करते हैं। नाज़रीन, अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें। अपने जानने मिलने वालों और दोस्तों के साथ हमारे इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।